Hey guys, good morning. रात को गाड़ी का साइलेंसर टूट गया और जैसे वैसे मैं गाड़ी लेके आई, रास्ते में बीच में मैकेनिक मिला तो वो बोलता है साइलेंसर नया लगाना पड़ेगा। तो इतना भाग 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 आवाज़ आ रहा था कि न पूछो बात, और पूरा टूट गया। वो तो भला हो उस लड़के का जिसने मुझे वो साइलेंसर को गाड़ी के साथ तार से बांध के दिया। तो गाइस अभी मैं लेके जा रही हूँ मेरी स्कूटी को मैकेनिक के पास, और मैं जो हमेशा मैकेनिक को देती हूँ, जो आके मेरा गाड़ी लेके जाता है घर से, और उसको मेरा शॉप भी मालूम है, ब्यूटी पार्लर भी मालूम है, तो वो आज उसका आउट ऑफ कवरेज एरिया दिखा रहा है, आउट ऑफ कवरेज एरिया दिखा रहा है। तो अब मुझे जो मैंने रात को जो मैकेनिक को पूछा है उसी को मुझे बोलना पड़ेगा कि उसके पास ही मैं गाड़ी लेके जाती हूँ, वहाँ तक जाने को भी मुझे डर लग रहा है। तो गाइस चलिए चलते हैं मैकेनिक के पास। ये देखो साइलेंसर पूरा इधर से टूट गया है, पूरा वो छोड़ दिया है। और मैं कैसे इस तरह से वो लड़के ने मुझे बांध के दिया और मैं रात को तो इस तरह से घर आई। और गाइस बाजू में ना वो बर्तन की शॉप वाला था ना मेरे पार्लर के बाजू में, वो ना अपना शॉप का काम करा रहा है। तो सारा धूल मिट्टी मेरी गाड़ी की वाट लग गई। और शायद वहीं पे कुछ वो लोग ने ठोका ठोकी किया, सब तोड़ फोड़ कर रहे हैं, मेरी गाड़ी वहीं खड़ी रहती है। तो उसमें ये कुछ पत्थर वत्थर उड़ के ऐसे कुछ टूटा है, किसी तरह से टूटा है, पता नहीं किस तरह से टूटा है। तो इस तरह से अब मैं गाड़ी को लेके जा रही हूँ मैकेनिक के पास। ये बहुत रिस्की है, आवाज़ भी इतना ज़ोर ज़ोर से आ रहा है कि पूछो मत। तो गाइस एक के बाद एक कुछ ना कुछ परेशानियाँ लगी रहती है। और 10 बजे पार्लर पे पहुँचना है, बच्चे लोग आ जाएंगे, प्ले स्कूल चालू हो जाएगा। तो चलिए मैं अब भागती हूँ पार्लर के लिए। ओके गाइस, और रास्ते में गाड़ी बनवाने को दे देती हूँ। एक के बाद एक खर्चा कहीं से भी आ जाता है, खर्चा कहीं से भी आ जाता है, परेशान हो गई हूँ मैं एकदम से। तो फ्रेंड्स गाड़ी मैंने दे दी है बनवाने के लिए और साइलेंसर नया डालना पड़ेगा। तो साइलेंसर का चार्ज है, उसने बोला 2000 रुपया चार्ज लगेगा शायद। बोलता है दुकान पे जाऊंगा मैं शॉप पे से और उसको पूछूंगा, मैकेनिक इस तरह से मुझे बोला था कि पूछूंगा कितने का आ रहा है। फिर आप गाइस गुड मॉर्निंग। कपड़ा ऐसे ही पड़ा है वहाँ मत देखिए। <laughs> और ये कल से मैंने ये व्लॉग स्टार्ट किया है और कल का दिन तो पूरी तरह मुसीबतों भरा था। कल क्या हुआ मालूम है, कल मेरी गाड़ी बिगड़ गई, आपको पता ही है गाड़ी बिगड़ गई है। चलिए तो गाड़ी दी थी मैकेनिक के पास, मैकेनिक ने पूरा गाड़ी का वाट लगाया और ऊपर से चार्ज कितना किया मालूम है? उसने बिल तो बना के लाया था 4000 का, पर मैंने उसको उतना दिया नहीं, मैंने उसको 3000 दिया है। और फिर वो चला गया गाड़ी रख के मेरे पार्लर पे। और फिर ना गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही थी। जब मैं गाड़ी निकाल रही थी ना, रात के बज गए थे मुझे 10, और मैं जब गाड़ी स्टार्ट करने गई तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। तो मैंने फिर से उसको मैकेनिक को फ़ोन किया, तो वो बेचारा आया भाग भाग के। तो आया तो सही, 15-20 मिनट मुझे वेट करना पड़ा, फिर आया। फिर उसने किस तरह से पता नहीं कोई वायर छूट गया था तो ज्वाइन करके दिया, पर मेरे पेट्रोल की पूरी वाट लगा दी। मैंने परसों ही पेट्रोल भरा था, पर पेट्रोल पूरा ख़त्म हो गया। और फिर और एक मुसीबत, जैसे मैं पार्लर पे पहुंची ना गाइस, तो बस मैंने पार्लर का पीछे का विंडो ओपन किया और बाहर देखा, सब कुछ सही था। उसके बाद क्या हुआ, 5 मिनट्स के अंदर ये बाजू वाला शॉप वाला ना रिनोवेशन कर रहा है, तो उसका रिनोवेशन का ठोका ठोक चल रहा था ना, उसी में उसने जोर जोर से दीवार को ठोका, तो मेरी जो पाइपलाइन थी पानी आने की, तो उसमें ठुका गया और वो पाइपलाइन फट गई, टूट गई। तो पानी बहुत सारा लीक होने लगा, पानी लीक होने लगा। तो उसने बिल्डिंग के ऊपर जाके, मैंने उसको बुलाया, मैंने बोला आपकी वजह से हुआ है तो आप इसको प्रॉपर करके दो। तो उसने क्या किया, ऊपर जाके मेरी जो लाइन थी ना पानी की, उसका वो वॉल रहता है ना, वो बंद कर दिया और नीचे आके वो पाइप में एमसील लगाया। और मॉर्निंग से 10 बजे से जो एमसील लगा के वो गायब हुआ। और मुझे पता नहीं ऊपर टेरेस पे कहाँ पे वॉल है और मेरा कौन सा वॉल है, मुझे कैसे पता पड़ेगा। तो और चाबी भी उसके पास था टेरेस का, और चला गया। तो शाम तक आने का नाम नहीं। मैंने कितने उसको मैसेज किए, मेरे पास उसका फ़ोन नंबर नहीं था, मैंने कितने मैसेज किए, सबको बोला, मतलब मैसेज इन the sense उसके यहाँ जो वर्कर काम कर रहे थे ना, उनको बोला कि जाके उसकी बर्तन की शॉप है पास में ही, तो जाके उसको बोलो कि कॉक चालू कर दे, पर वो कुछ आने का नाम नहीं ले रहा था। उसके बाद मैंने तो सोसाइटी में कंप्लेंट की, शाम हो गई, 6 बज गया। उसके बाद मैंने सोसाइटी में कंप्लेंट की, तो सोसाइटी वाले जो थे उन्होंने उसको फ़ोन किया और उसको बुलाया, तो आया दौड़ दौड़ के, तुरंत आया, हाँ 5 मिनट्स में। उस बीच में ना, उस चक्कर में 6 बज गए थे शाम के, और मॉर्निंग से मेरे पार्लर में पानी नहीं। और ऐसे छोटी टंकी है, लेकिन वो बहुत छोटी है, वो तो थोड़ा सा मतलब उसमें 2 बाल्टियाँ ही रहती है, उतनी छोटी सी टंकी है ऊपर। तो आया, उसने चालू किया तो एमसील का कोई टिकता है क्या, एमसील तो पूरा वापस से निकल गया। तो फिर अब उसने वापस कॉक ऊपर जाके बंद कर दिया और बोलते हैं अब तो कल ही बनेगा क्योंकि शाम हो गई। फिर थोड़ा सा <laughs> थोड़ा सा डांट पीट किया मैंने, अब क्या करूँ, मुझे कितना प्रॉब्लम हो गया। गुस्सा नहीं करना चाहती थी, फिर भी मुझे गुस्सा आ ही रहा था, बहुत गुस्सा आ रहा था। पता नहीं इतना प्रॉब्लम, इतना प्रॉब्लम, Achche din kab aayege क्या मालूम। बस वो पूरा दिन मेरा प्रॉब्लम में गया। 2 दिन मतलब मॉर्निंग रात से जो मेरी गाड़ी टूटी और गाड़ी टूटी और जो मैं जिस तरह से घर आई, फिर उसके बाद वो गाड़ी बन के आई और भाई ने मुझे इतनी डांट लगाई रात को कि तूने गाड़ी उसको दी क्यों। <laughs> तो उस तरह से हो रहा था मेरा लाइफ में, इस तरह से गड़बड़ मची थी कल। और आज देखती हूँ अब है ना, परसों ही मैंने पेट्रोल भराया था, पेट्रोल की पूरी वाट लग गई है और अब मुझे जाके पेट्रोल भराना पड़ेगा। और एक लड़के का शैम्पू कंडीशनर का ऑर्डर है, वो भी मैं 2 दिन से ला नहीं पा रही हूँ कि गाड़ी मुझे साथ नहीं दे रही है, तो मैं कैसे जाऊँ कहीं। तो फ्रेंड्स चलिए <laughs> ये प्रॉब्लम कभी ख़त्म नहीं होने वाले, पर आज मैंने एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाल लिया। क्या हुआ था, मेरी वॉश बेसिन का सिंक ना पानी थोड़ा सा स्लो जा रहा था, मतलब इतना भी नहीं पर फिर भी स्लो जा रहा था। आज मैंने सोचा चल इसमें एक तो उबलता पानी डाल के देखती हूँ कैसे क्या। मैंने जैसे उसमें वॉश बेसिन के उसमें पानी डाला उबलता हुआ, गाइस वो पूरा एकदम क्लीन होके <laughs> पाइप पूरा क्लीन हो गया। तो चलिए मैंने एक तो काम अच्छा वाला कर दिया। <laughs> नहीं तो सोचती थी ड्रेनेक्स लाती थी और ड्रेनेक्स डालती थी, पर ड्रेनेक्स भी 40 रुपीज़ का है गाइस, तो वो भी आप बोलोगे ये कितनी कंजूस है, पर नहीं फ्रेंड्स, अगर हमारी जितनी आमदनी है उतने में ही हमें अगर एडजस्ट करना है तो हमें पहले थोड़े बहुत जुगाड़ तो घर में लगाने ही चाहिए और हर लेडीज़ ने ये सब जुगाड़ लगाने चाहिए। तो वो छोटी सी बात से भी मैं खुश हो गई और सारे प्रॉब्लम्स मेरे जो थे पीछे के 2 दिन के वो मैं भूल गई। चलिए अब गाड़ी स्टार्ट करके देखती हूँ, रात को चालू नहीं हो रही थी, कोई वायर छूटा हो गया है, तो अब गाड़ी चालू होती है कि नहीं। उसने बोला है कि आप लेके आओ गाड़ी सुबह सुबह, तो मैं चेक कर दूंगा 2 मिनट में वायर कहाँ से छूटा है। पर गाइस उसमें भी तो टाइम वेस्ट होता है ना। तो चलिए अब मैं निकल रही हूँ पार्लर के लिए, भागती हूँ। बाय बाय, मिलते हैं पार्लर में जाके, बाय। स्कूटी को भगवान के भरोसे चालू करती हूँ गाइस। और अभी आया था अतिथि का फ़ोन, और वहाँ पे दिल्ली में लाइट जाने वाली है 10 से 5, और आज उसकी रात को ऑनलाइन एग्ज़ाम है। तो <laughs> गाइस बस अब शुरुआत हो रही है, मैं बाहर निकल रही हूँ और बस अब मैं चाहती हूँ कि सारे काले बादल हट जाए और सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए और सब कुछ अच्छा ही हो, अच्छा ही हो, कोई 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 प्रॉब्लम ना आए। <laughs> तो गाइस इसी अच्छी ख्वाहिश के साथ मैं पार्लर के लिए निकल रही हूँ। गाइस पूरा पेट्रोल का उसने वाट लगा दिया है और अब मुझे पेट्रोल भरना पड़ेगा 150 रुपये का। <laughs> तो चलिए निकलते पार्लर पे। बस अब सब कुछ शुभ शुभ हो, सारा कुछ अच्छा हो, आमीन। इतनी परेशानियां क्या कम थी जो अतिथि <laughs> के यहाँ लाइट जा रही है, वो एक नई परेशानी। बाहर तो कितना गड़बड़ होगा, बाहर बैठ के पड़ेगी, लेकिन बाहर हॉस्टल के उसमें तो कितना आने जाने वाले लगे रहते हैं। चलिए पढ़ लेगी, पर क्या करें। <laughs> बस अच्छा सोचो तो अच्छा सब कुछ होगा, है ना। तो इसी अच्छी उम्मीद के साथ मैं निकल रही हूँ कि मेरे अच्छे दिन आ जाएंगे और बस उसी तरह से पार्लर पे खुशी खुशी जा रही हूँ। देखिए इस कबूतर की कितनी मज़ा है, कोई टेंशन नहीं है उसको। दाने चुनो और बस आसमान में उड़ते रहो। कितनी मज़ा आती होगी ना उनको। कभी कभी ऐसा लगता है हम भी बर्ड्स होते तो कितना अच्छा लगता था ना। <laughs> किसी बात की टेंशन नहीं रहती थी। अरे वाह, मेरे बच्चे देखो, और ये न्यू स्टूडेंट देखो कितनी प्यारी है। हाय बोल बेटा, हाय। सगळ्यांनी बोला हाय हाय हाय। और ये मम्मी मम्मी करने वाला बच्चा। बस इकडे बघ सोनू, वेद इकडे बघ, बस मम्मी। आणि क्रिशा, क्रिशाला तुम्ही ओळखतात सगळे। हा, आणि कोण आहे? भव्य, तुला लागलं बाबू? कसे लागलं सोनू? तो सब लोग की पढ़ाई चालू है। अच्छी निकाली है। दिखा तेरा हाथ दिखा बेटा।
मी आणि
काय
डायरेक्ट गुणवाले तो मग नाही.
काय काढते ग? टॅटू काढते?
हा, जसं आहे तसं काढते.
बघू जरा, अंधारात दिसत नाही, जरा बघू दे कसा टॅटू काढते.
टॅटू म्हणजे असंच डिझाईन.
डिझाईन. तो ये स्टूडेंट लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं मेहंदी की।